नमस्ते फ्रेंड्स, Gardening with Vandana में आपका स्वागत है। आज आपको ये नाइन ओ क्लॉक इसे कहते हैं, पोर्तुलाका कहते हैं, moss Rose कहते हैं, नौ बजिया कहते हैं, दस बजिया कहते हैं और तमाम ऐसे नाम हैं जिन्हें मैं भी नहीं जानती हूँ। और ये वैसे तो पोर्तुलाका या नाइन ओ क्लॉक के नाम से बहुत अच्छे से जाना जाता है। और इतने सारे फूल एक ही प्लांट में आए हुए हैं, तो इतने फूल हम कैसे पा सकते हैं, आज उन्हीं उसी की सीक्रेट मैं आपको बताऊंगी। कुछ छोटी-छोटी केयर टिप्स हैं जिनको हम ध्यान में रखते हैं तो पोर्तुलाका में ऐसे ही फूल आएंगे जैसे कि अभी आप सिर्फ एक गमले में आप देख पा रहे हैं। ये देखिए, एक है दस इंच का गमला और मिट्टी का पॉट है, क्ले पॉट जिसको कहते हैं, और उसमें देखिए आप कितने फूल आए हुए हैं। तो आज पूरी सीक्रेट बताऊंगी, सिंपल जो केयर टिप्स है वो भी, fertilizer क्या देना है वो भी। तो आइए चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम इसके पॉट सिलेक्शन की बात अगर करें तो अगर आप अच्छे फूल चाहते हैं, बिल्कुल ऐसे भरे हुए से फूल चाहते हैं, बहुत ज़्यादा फूल तो आते हैं लेकिन एक दो एक दो करके आते हैं, लेकिन आप ज़्यादा फूल चाहते हैं तो इसके लिए मिट्टी का जो पॉट होता है वो बहुत अच्छा होता है, क्योंकि इसको वेल ड्रेन सॉइल चाहिए होती है। और आ, मिट्टी का जो पॉट होता है वो सांस लेने वाला पॉट होता है, ये साइड से थोड़ी-थोड़ी सांस लेता है, तो जिसमें कम पानी चाहिए होता है ऐसे plants को आ, मिट्टी के गमले में लगाया जाए तो ज़्यादा अच्छा रहता है, क्योंकि प्लास्टिक के पॉट में पौधे लग तो जाते हैं, सर्वाइव भी कर लेते हैं, लेकिन वो ग्रोथ उसमें नहीं होती है, वो फ्लावरिंग नहीं हो पाती है जितनी कि मिट्टी के पॉट में हो पाती है। तो आप पोर्तुलाका को लगाने के लिए मिट्टी का पॉट सेलेक्ट करें और जब इसकी मिट्टी बनाएं तो मिट्टी का विशेष ध्यान रखें आप। इसको सकुलेंट की तरह मिट्टी हो चाहिए होती है, मतलब बिल्कुल पोरस मिट्टी जिसमें बालू की मात्रा यानी सैंड की मात्रा हम ज़्यादा मिलाते हैं। तो आप इसमें पूरा एक से डेढ़ हिस्सा आप सैंड मिलाया करें और एक हिस्सा इसमें मिट्टी और एक हिस्सा कंपोस्ट मिलाएं, उस तरह की मिट्टी बनाएं तो बहुत अच्छा इसके लिए रहता है। और उसमें एक मुट्ठी नीम खली और दो चम्मच बोन मील भी मिला लिया करें तो ये फ्लावरिंग उससे बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। और धीरे-धीरे बोन मील और ये नीम की खली जो होती है वो डिकम्पोज हो करके इसमें बहुत अच्छा न्यूट्रिशन देती है और धीरे-धीरे करके आपके पौधे की जो बढ़वार है बहुत तेज़ी से होगी और फूल भी बहुत अच्छे और बड़े-बड़े फूल आएंगे। ये वाली जो होते हैं नाइन ओ क्लॉक के पौधे, ये हाइब्रिड वैरायटी होती है, तो इसके फूल थोड़े बड़े आते हैं। बिल्कुल नज़दीक से दिखाऊं तो ये बिल्कुल गुलाब जैसे दिखते हैं, बहुत छोटे-छोटे से, और उसमें कलर वेरिएशन भी बहुत आता है। इस तरफ मेरे यहाँ इसके कई कलर लगे हुए हैं और ये मिट्टी के पॉट में लगा हुआ है। तो आप जब भी इसके लिए मिट्टी बनाएं तो पोरस मिट्टी बनाएं, बहुत अच्छी सी, जैसा कि अभी मैंने बनाया वेल ड्रेन। और इसका अगला जो मेन इंपॉर्टेंट पार्ट होता है फ्रेंड, कि जब पौधा हम लगा लेते हैं और थोड़ा-थोड़ा बड़ा होने लगता है तो इसकी पिंचिंग ज़रूरी होती है। एक तो जब इस पर फूल आए और जो फूल जैसे ये फूल सूख रहा है तो इसे इस तरह से हटा दें और साइड से आप देखेंगे अगर इसमें कली लगी हुई है तो आप इसको थोड़ा सा नीचे से ना तोड़ें, ऊपर से ही तोड़ दें, लेकिन अगर कली आ, कली नहीं हो तो आप थोड़ा नीचे से पिंच करें। और साथ के साथ आप जब देखते हैं कि थोड़े लंबे लंबे से ये वो हो जाते हैं, डंडियाँ लंबी हो जाती हैं, तो आप यूँ ऐसे ऐसे इसको अलग अलग करें, तोड़ लें छोटे छोटे ये पौधे। और उसके बाद से आप साइड में ही चाहे तो आप अलग प्लांटर में लगा सकते हैं, और चाहे तो आप साइड में ऐसे ही यहाँ पे ही इसको ऐसे दबा दिया करें। तो ये आप देख पाएंगे ना कि धीरे धीरे पूरा गमला ऐसे भर जाएगा। और आप इसमें और भी कलर के पौधे लगा सकते हैं। मैंने जैसे एक ही कलर के पौधे पिंच किए करके ही और इसी को इसी में लगा दिया है। तो आप देखेंगे कि पूरा गमला एकदम भरा हुआ है। ये सिर्फ एक प्लांट था और धीरे धीरे करके ये इसी तरह से बुशी होता रहता है। और पुरस मिट्टी बनाना ज़रूरी है इसके लिए, क्योंकि अब मानसून का मौसम है और पानी लगातार बरसेगा। जैसा कि मेरे यहाँ भी आज बहुत बारिश हुई है, लेकिन आप देखेंगे तो ये देखिए मिट्टी बिल्कुल एकदम ड्राई है। तो ऐसा हो कि पानी धीरे से निकल जाए और बिल्कुल भी वाटर लॉगिंग इसमें नहीं होनी चाहिए, एकदम तुरंत पानी निकल जाए तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि इसको पानी बहुत ज़्यादा पसंद नहीं है। ये सूखे सूखे में रह, रहता है तो अच्छी फ्लावरिंग करता है। अब इसके fertilizer की बात कर ली जाए फ्रेंड, तो fertilizer भी, भी मेन होता है। एक तो हम जब मिट्टी बनाते हैं उस समय गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट जो भी है वो बहुत अच्छी मात्रा में डालें। पूरा एक हिस्सा हमें डालना चाहिए, जितनी मिट्टी हम लेते हैं उतना ही कंपोस्ट लेते हैं तो फ्लावरिंग अपने आप होती है। और इसके साथ ही साथ एडिशनल हम कुछ ना कुछ इसमें देते रहते हैं। तो मैं इसमें हर पंद्रह दिन में आठ से दस दाने डीएपी के दे देती हूँ और बोन मील भी आप एक चम्मच आप डाल देंगे तो आप इन्हीं दो fertilizer से आप देख पाएंगे कि बहुत अच्छी फ्लावरिंग हो सक हो जाती है। तो आप थोड़ी सी डीएपी आठ से दस दाने आप डीएपी के डाल दें। और डालना क्या है कि ऐसे ले करके ऐसे हल्का सा गिरा दें, उसमें कोई गुड़ाई नहीं करनी है, कुछ भी नहीं करना है, क्योंकि ये एकदम जंगल सा पौधा होता है तो इसमें गुड़ाई की जगह नहीं रहती। बस आप ऐसे लें और ऐसे एक एक दाने करके आप डाल दें। और वही बोन मील के साथ भी आपको करना है। तो आप इसी तरह से इसमें fertilizer दें, बोन मील और डीएपी दोनों ही दें। और पंद्रह दिन में एक बार डीएपी दे देंगे और महीने में एक बार बोन मील देंगे तो आप देख पाएंगे कि ऐसे ही बहुत सारी फ्लावरिंग एक साथ होगी और ये देखने में बहुत सुंदर लगता है। अब बात आती है कि इसकी जो पिंचिंग भी की जाती है फ्रेंड, ये जितने भी सूखे हुए फूल हैं इसको आप जितना ही हटाएंगे फूल उतने ही अधिक आएंगे। अगर आप पिंचिंग करना छोड़ देंगे तो कितने भी अच्छे फूल आए रहें वो धीरे धीरे करके ख़त्म होने लगते हैं और दोबारा से फिर फूल नहीं आते। तो आप इस तरह से इनकी डेड हेडिंग, जो भी फूल सूख जाएं उन्हें हटाते रहेंगे तो नई नई ब्रांचेज जो साइड से निकलेंगी और फूल तुरंत लगेंगे। तो इस तरह से आप इन पौधों का ध्यान रख सकते हैं। इसके अलावा कभी-कभी एफिड्स का भी इसमें ख़तरा हो जाता है, कभी-कभी लग जाते हैं, कभी-कभी मिलीबग भी लग जाती हैं। तो आप पंद्रह दिन में एक बार अगर नीम ऑयल थोड़ा सा छिड़काव कर देंगे। एक चम्मच आप नीम ऑयल ले लीजिए और एक चम्मच उसमें कोई भी डिज़ोल्व होने वाला सोप हो ले लीजिए, एक लीटर पानी में घोल करके अब पूरे पौधे में स्प्रे कर दीजिए। तो अगर ये आप करते रहते हैं तो आप देख पाएंगे कि इस तरह से ही पूरी फ्लावरिंग होगी। कितनी भर करके देखिए फ्लावरिंग हुई है। और मैं तो खुद भी नहीं हाँ, मतलब इतना था कि इतनी ज़्यादा फ्लावरिंग होगी, लेकिन ये केवल वही fertilizer डीएपी और बोन मिल डालने से इस तरह का, और पानी न ठहरने पाए इसका भी विशेष ध्यान रखना होता है, क्योंकि पानी ठहरेगा तो फंगस लगना तय है। पौधों में बहुत लैगी लैगी सी ब्रांचेज होंगी और धीरे धीरे करके गलने लगती हैं। तो आप ऐसे देखिए कितनी अच्छी इससे फ्लावरिंग हुई है। तो आप ड्रेनेज का ध्यान रखें, मतलब पानी ना ठहरे, और fertilizer दें टाइम टाइम पे और पिंचिंग करें। इन सभी बातों का आप ध्यान रखेंगे तो आप देख पाएंगे कि आपके यहाँ फूल जैसे आप चाहते हैं उस तरह के ही आएंगे। और मेरे यहाँ भी आए हुए हैं, इसलिए आपको बताना ज़रूरी था। तो फ्रेंड्स, लगभग मैंने पोर्तुलाका की केयर कैसे की है और इतने सारे फूल कैसे पाए हैं इसकी पूरी जानकारी दे दी है। इसके अलावा भी आपको कुछ पूछना हो तो आप कमेंट्स बॉक्स में पूछ सकते हैं। तो मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मेरे चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब तो ज़रूर ही कर लीजिएगा। नमस्ते फ्रेंड्स।